नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 10 जून 2021 Surya Grahan भारत मे कितने बजे होगा, सूतक काल का सही समय, गर्भवती महिलाएँ जरूर करें ये पाँच काम। दोस्तों 10 जून 2021 को Surya Grahan लगने जा रहा है। ऐसे में भारत में कितने बजे होगा, सूतक काल कब होंगे और कौन से उपाय हैं जिनको करने से शिशु पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। गर्भवती महिलाएँ जरूर करें ये छोटा सा काम। दोस्तों साल 2021 का पहला Surya Grahan 10 June 2021 को दिन गुरुवार को लगेगा, जो कि भारत में अब दिखाई, हालाँकि इसका आंशिक रूप से ही देगा, पूर्ण रूपेण तो नहीं कह सकते, लेकिन आंशिक रूप से अवश्य दिखाई देगा। ऐसे में इसका प्रभाव खासकर गर्भवती महिलाओं पर जरूर देखने को मिलेगा, इसलिए सावधानी बरतने की विशेष आवश्यकता रहेगी। ऐसे में Surya Grahan के दौरान लोगों को सबसे ज्यादा चिंता तब होती है जब आपके घर में कोई गर्भवती महिलाओं, महिलाएँ हों, चाहे वो चंद्र ग्रहण हो या फिर Surya Grahan हो, यानी कि इसकी जो नकारात्मकता ऊर्जा होती है वो सबसे ज्यादा अगर आपके ऊपर प्रभाव करती है, खासकर गर्भवती महिलाओं पर। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में गर्भवती महिलाओं को अपना और अपने शिशु का साथ ही अपने शरीर का बहुत ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। Surya Grahan के दौरान कई प्रकार की सावधानियां गर्भवती महिलाओं को रखने की आवश्यकता होती है, जिनसे कि उनके ऊपर किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत ना हो। दोस्तों 10 जून को लगने वाला यह Surya Grahan इस साल का पहला Surya Grahan होगा और दोस्तों इसका सही समय, सूतक काल और बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में भी हम आपको बताएँगे तथा इसी के साथ आपको बताएँगे कि आपको खासकर गर्भवती महिलाओं को वो कौन से ऐसे चीजों को आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है और कौन सी सावधानियाँ रखनी है, कौन सी चीजें करें, चाहे वो गोपाल मंत्र हो या फिर भगवान के मंत्रों का जाप करें तो इनसे आपको लाभ होगा, हम बताएँगे। और सही उच्चारण, दोस्तों ऐसे ऐसे कौन से उपाय रहेंगे, ऐसे कौन से ऐसे क्रियाएँ हैं जो आपको करने की आवश्यकता है, जिनसे करने से आपके और आपके शिशु पर किसी भी प्रकार का कोई नुकसान ना पहुंचे। तो दोस्तों आपको बताएँगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को पूरा अवश्य देखिए, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर दीजिए। दोस्तों गर्भवती महिलाएँ ग्रहण काल के दौरान यानी ग्रहण शुरू होने से पहले स्नान कर लें और स्नान करके चंदन जरूर रख लें और हो सके तो अपने पास एक नारियल रख लें। जी हाँ, घर के मंदिर के जो कपाट है हालाँकि उनमें कपड़े बंद कर लें, हालाँकि ये आंशिक वलयाकार Surya Grahan दिखाई देगा का असर विदेशों में ज्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि ये विदेशों में कई देशों में पूर्ण रूपेण यह Surya Grahan दिखाई देगा। दोस्तों इस ग्रहण के दरमियान यानी कि इससे पहले आप स्नान कर लें और खासकर जरूरी कुछ सावधानियां, जैसे कि आप इस Surya Grahan के नकारात्मक ऊर्जा से अगर बचना चाहते हैं तो खासकर गर्भवती महिलाओं को इसका यानी बहुत ध्यान देना है, क्योंकि इनके ऊपर सबसे ज्यादा असर पड़ता है। अगर कोई महिला ग्रहण शुरू होने से पहले स्नान ना कर सके तो वो अपने ऊपर थोड़ा सा गंगा जल का छिड़काव कर ले, ये भी आपके लिए जरूरी है। दोस्तों इस ग्रहण का सूतक काल 12 घंटे पहले ही लग जाएगा, यानी कि जब Surya Grahan शुरू होगा 10 जून को तो इसके ठीक पहले 12 घंटे सूतक काल लग जाता है। यह ग्रहण कई देशों में दिखाई देने जा रहा है, जैसे कि भारत समेत अंटार्कटिका महाद्वीप, ग्रीन ग्रीनलैंड, अमेरिका, यूरोप और रूस और प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, ऑस्ट्रेलिया जैसे कई देशों में दिखाई देगा। दोस्तों, यह आंशिक सूर्य ग्रहण हो जा होगा जो कि यह ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को लगने जा रहा है। दोस्तों, यह 10 जून 2021 को लगने जा रहा है और यह सूर्य ग्रहण भारतीय समय अनुसार 10 जून को दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से शुरू होगा और ठीक शाम छह बजकर इकतालीस मिनट पे यह सूर्य ग्रहण समाप्त हो जाएगा। यानी दोस्तों 10 जून को लगने वाला यह सूर्य ग्रहण, इसकी जो समय अवधि होगी वह 10 जून को दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से लेकर शाम छह बजकर इकतालीस मिनट, यानी कि लगभग पांच घंटे यह सूर्य ग्रहण होगा, जो कि काफी लंबा और चंद्र ग्रहण रहने वाला है। दोस्तों, यह सूर्य ग्रहण मुख्य रूप से यानी कि मंगोलिया, यूरोप और ग्रीनलैंड जैसे कि हमने देशों में बताया, अमेरिका वगैरह देशों में इसका असर ज्यादा होगा, चीन में होगा। भारत में ये आंशिक रूप से दिखाई देने वाला सूर्य ग्रहण साबित होगा। ऐसे में इस ग्रहण के दौरान दौरान गर्भवती महिलाएं विशेषकर सावधानी बरतने की जरूरत है। इस ग्रहण के दरमियान आप कई तरह की सावधानी बरतें, क्योंकि यह काफी लंबा सूर्य ग्रहण रहने वाला है। तो दोस्तों, ऐसे में आइए जानते हैं गर्भवती महिलाओं को कौन सी सावधानियां बरतने की जरूरत है। लेकिन दोस्तों बता दें कि सूतक काल जब यह दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से शुरू होगा तो ठीक इसके बारह घंटे पहले यानी आपको सूतक काल के नियम और कायदे कानून मानने चाहिए, यानी कि बारह घंटे पहले सूतक काल प्रारंभ हो जाता है। चलिए अब बताते हैं क्या-क्या सावधानी बरतें गर्भवती महिलाएं। गर्भवती महिलाओं को यहाँ पर विशेष सावधानी बरतने की जरूरत है। जैसे कि आप जब ग्रहण काल शुरू हो जाए तो हिंदू धर्म के अनुसार, पौराणिक मान्यताओं के अनुसार गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण के दौरान घर के अंदर ही रहना चाहिए, बाहर नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस दौरान घर से बाहर निकलना हानिकारक होगा। हालांकि आप ग्रहण खत्म होने के बाद बाहर निकल सकती हैं। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को चाकू, सुई, पिन और जैसे कि धारदार वाली वस्तुएं ना छुएं और ना काटे फीटे सब्जी वगैरह, और खासकर यहाँ पर ताला चाबी का भी प्रयोग ना करें। नुकीले चीजें बिल्कुल भी ना छुएं, इनको छूने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि यह माना जाता है कि इस अवधि के दौरान आपके बच्चे पर कुछ न कुछ बुरा प्रभाव देखने को मिलता है। तो चाकू, सुई, ब्लेड, कैंची इत्यादि बिल्कुल उपयोग ना करें गर्भवती महिलाएं। छूने की भी कोशिश ना करें, इनसे दूरी बनाए रखें। ग्रहण काल के दौरान आप भगवान के नाम का उच्चारण करें, मंत्रों का जाप करें, जैसे श्रीमद् भागवत महापुराण का जाप करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। ज्यादा से ज्यादा आप क्या करें कि गायत्री मंत्र का जाप करें और ओम सूर्याय नमः या फिर ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करें और ओम और सूर्यदेव के आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ भी करें आप ज्यादा से ज्यादा। और संकल्प ले दान करने का उस समय, ये भी आपके लिए बहुत जरूरी रहेगा, ये भी काम आपके लिए बहुत जरूरी है। गर्भवती महिलाओं को खुली आंखों से कभी भी नहीं देखना चाहिए, सूर्य ग्रहण को हानि पहुंचता है। खुली आंखों से देखना आपकी आंखों में भी परेशानी का कारण बनता है। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को सोना नहीं चाहिए, खाना भी नहीं चाहिए और खाने पीने की अगर आवश्यकता है तो तुलसी का पत्ता पहले ही डालें, यानी कि सूर्य ग्रहण शुरू होने से पहले आप अपने खाने वाली वस्तु में तुलसी का पत्ता डालकर ही उसका सेवन करें। और इस समय आप सोए ना, लेटे ना, Surya Grahan के दरमियान गर्भवती महिलाएँ, यानी जब Surya Grahan समाप्त हो जाए तो उसके बाद आप स्नान वगैरह करके महामृत्युंजय मंत्र का जाप करके, संतान गोपाल मंत्र का जाप करके, सूर्य मंत्र का जाप करें, श्रीहरि के नाम का जाप करें और फिर आप दान दक्षिणा करने का संकल्प लें। जब Surya Grahan समाप्त हो जाए तब भी आपको इन मंत्रों का जाप करना है और जब Surya Grahan शुरू हो जाए, स्टार्ट हो जाए, तब भी आपको Surya Grahan के दरमियान आपको जरूर इन नामों का उच्चारण करना है। और जब Surya Grahan समाप्त हो जाए तो आपको दान दक्षिणा करना है, जैसे कि आपको गुड़ का दान करना है, ईद और तिल का दान करना है, अनाज का दान करना है, यानी वस्त्र का दान करना है, कन्याओं को भोजन खिला सकती है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनका दान करने से विशेष फलों की प्राप्ति होगी। तो ये विशेष सावधानियां भी बरतनी है, क्योंकि यह काफी लंबा Surya Grahan रहने वाला है। और इस Surya Grahan में अगर गर्भवती महिलाएं ये खासकर पांच काम से भी ज्यादा विशेष सावधानी रखें। पांच सावधानियां इसलिए रखने की जरूरत है, जैसे चाकू सुई वगैरह तो कुछ छूना ही नहीं है, आपको खाने पीने की चीजें भी नहीं करनी है और आपको लेटना सोना नहीं है, गाली गलौज या फिर किसी के साथ वाद विवाद नहीं करना है, आपको लड़ाई झगड़े से दूरी बनाए रखना है, किसी के प्रति नकारात्मकता नहीं सोचना है, किसी के प्रति बुरा नहीं सोचना है, क्योंकि कहा जाता है कि इस दिन अगर आपने बुरा सोचा तो आने वाले समय में आपके बच्चे पर इफेक्ट पड़ता है। इसलिए बिल्कुल भी इस दिन पॉजिटिव सोच सोचें और दान दक्षिणा करके और भी बेहतर से बेहतर बना सके और इसके पॉजिटिव रिजल्ट आपको प्राप्त हो सके इस ग्रहण काल के दरमियान। तो दोस्तों ये जो 10 जून 2021 को लगने जा रहा है लगने जा रहा है साल का पहला Surya Grahan, यह काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव पड़ने वाला है, इसलिए इस Surya Grahan के दरमियान ये सारी सावधानियां जरूर बरतें। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय सूर्यदेव अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और उसे शेयर करिए। जय श्री।